साधू जी कहां से हो माता जी बाबा मैं खरगौन से हूँ पहली बार आई है यहां आपने किसी को नाम बताया था क्या नहीं बाबा हमें कैसे पता लग आप मानती हैं बागे सुर्धाम की हाँ ठीक है हमें जो हनमान जी की पेरिना लगी हमने मा उसको जो है परचे पर कलमबद किया पूछिए क्या बात बस बैटे की शादी के लिए ठीक है उसका नाम क्या है हिमेश गुजराती नजदी का आपके टोटल पुष्ण तीन आए है अगर गलत हो तो आपने पुष्ण तीन पूछने के लिए आई है हाँ या ना और पूछ लो पढ़िए गुटनों में दर्द स्वयम के मकान को लेकर परिशान है अर्चना नाम है इनका घर स्वयम का दो साल के अंधर होगा आपका बालक हिमेश का विबाय दोहजार चौबीस में संपन हो जाएगा परचा पढ़िए यही है बराबर माइक से बोलो जय भागे शुर्व जय सियाराम साधू जी बाबा एक और अर्जी है मेरी अच्छा बोलूं क्या मैं एक मिनट हमें फिर लिख लेने दो हाँ मेरी एक और अर्जी है मेरी सिस्टर मेरे साथ आई है उनका बेटा पिछले दस साल से गाया अब है जी अच्छा जी और उन्होंने घर से अर्जी भी लगाई थी घर से उन्होंने नारियल का प्रयोग भी किया था और यहां पर खेर तुम उन्हीं के लिए आई हो अपने लिए नहीं आई थी आपका मन्ताक अगर लग जाएगी तो हम चले जाएंगे न actuई किसी हाल में मिल्याब यहीं तुम ने बेटे-बेटे अंपनी कुल्कीет ए्भी से प्रात्वा कि आपकी धे विह कि मैंने अपना बेटे के लिए तो मेंने अभी प्राइथन की है दिन भर हम पहले तो गो करेंगे जिनकी आग्या लगी है हम पहले वो परचा बना लें उनका फोटो हम तक भेज दें हम यहीं से उनको लोकेशन दे देंगे आप वहां चाहिए यह परचा है इसमें मंत्र है वो आपके पीड़की पीडा के लिए है दो वर्स के अंतरगत मकान योग ब लेकर एक बार धाम आना है हम उपाय कर देंगे कोई भी भूत बाधा नहीं है लेकिन पूर्व में अकाल मृत्तु हो चुकी है तो उसका दोस घर में है इसलिए काम सफल नहीं होता है हम सेना भेज देंगे आशिवा मेरा पहला बालक्षान तो गया था अब हम पोचर चाज देटेल की जरूरत नहीं है कारण और निवारन पता लग गया यह बहुत है आशिवास उठो